है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे pancake sorting, जो कि एक मीडियम लेवल का क्वेश्चन है। तो डायरेक्टली एग्जांपल से हम इसको समझते हैं। तो यहाँ पर हमें एक एरे मिलेगा और ये पर्टिकुलर एग्जांपल में एरे का साइज़ फोर है। तो एलिमेंट भी क्या होंगे, वन टू फोर। अगर एन साइज़ का है तो एलिमेंट क्या होंगे, वन टू एन, राइट। और हमारा टारगेट क्या होगा कि हम फ्लिप टेक्निक को यूज़ करके इसको सॉर्ट कर दें। तो जैसा कि आप देख सकते हो डेटा जो है सॉर्टेड नहीं है, थ्री टू फोर वन। तो इसको असेंडिंग ऑर्डर में हमें सॉर्ट करना है, वन टू थ्री एंड फोर। ये कुछ हमारा आउटपुट होना चाहिए। और फ्लिप टेक्निक को क्या रिफ़र करता है, सपोज़ करो कि मैं यहाँ से यहाँ तक फ्लिप लगाता हूँ तो थ्री टू फोर, तो बेसिकली रिवर्स करना है इसको, राइट। लेकिन फ्लिप क्यों ये बोल रहा है कि अगर आप सपोज करो बीच में एक लाइन बना दो और इसके अकॉर्डिंग फ्लिप कर दो कि थ्री को इधर ले जाओ एंड फोर को इधर ले जाओ, तो it's kind of a flip, लेकिन हो क्या रहा है, ये रिवर्स हो जा रहा है, फोर टू थ्री। अच्छा, जो भी फ्लिप होगा, जैसे इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे फ्लिप थ्री। क्यों फ्लिप थ्री बोलेंगे, क्योंकि हम तीन एलिमेंट को फ्लिप कर रहे हैं, वो भी स्टार्टिंग से, राइट। तो हमेशा स्टार्टिंग से ही फ्लिप होगा। तो अब थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि कैसे हम लोग फ्लिप टेक्निक को यूज़ करके हम डेटा को सॉर्ट कर सकते हैं। तो हमारा बेसिक टारगेट क्या होगा, इसमें से लार्जेस्ट एलिमेंट को हम पिक करेंगे एंड उसको पहले फर्स्ट पोजीशन पे लाएंगे एंड फिर उसको लास्ट पोजीशन पे लेके जाएंगे। यहाँ पर अगर हम देखें तो लार्जेस्ट एलिमेंट अभी क्या है, फोर है। तो फोर को अगर फर्स्ट इंडेक्स पे लाना हो तो क्या कर सकते हैं, हम यहाँ तक का फ्लिप लगा सकते हैं। तो मैं बोल रहा हूँ कि यार थ्री तक का फ्लिप लगा लो, जैसे इंडेक्स टू है तो टू प्लस वन थ्री का फ्लिप लगा लो। तो जब थ्री का फ्लिप लगाएंगे तो एरे बदल जाएगा हमारा, ये हो जाएगा four two three and one as it is रहेगा, राइट। अब यहाँ पर क्या करेंगे, अब ये सबसे बड़ा एलिमेंट है, असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करने के लिए इसको लास्ट में भेजना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, एरे के जितना साइज है वो फ्लिप लगा लेंगे। तो फ्लिप हम ले लेंगे फोर का, तो यहाँ पर मैं फ्लिप भी लिखते जा रहा हूँ। तो फोर का फ्लिप लेंगे तो ये पूरा रिवर्स हो जाएगा बेसिकली। तो वन क्या आ जाएगा, स्टार्टिंग में आ जाएगा, फिर आ जाएगा हमारा थ्री, फिर आ जाएगा हमारा टू और फिर आ जाएगा फोर, राइट। अगर आप फ्लिप के तरीके से सोचना चाहो तो ऐसा सोच सकते हो कि बीच में कोई डंडा है और ये इधर गया, ये इधर आया एंड फोर वाला लास्ट में गया एंड ये इधर आया। तो समवॉट वही हो रहा है, रिवर्स बोलो या फ्लिप बोलो। अब क्या करेंगे, सेम प्रोसीजर को रिपीट करना है लेकिन लास्ट वाले एलिमेंट को छोड़ के, राइट। तो अब क्या करना है, अब लार्जेस्ट एलिमेंट केवल इतने में ढूंढना है। ये हमारा फिक्स हो गया कि भाई सबसे बड़ा इधर आ गया, अब इसमें से लार्जेस्ट ढूंढना है तो ये है थ्री, ठीक है। तो हमें दो एलिमेंट को फ्लिप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि फ्लिप करेंगे टू, तो थ्री इधर आ जाएगा, वन इधर आ जाएगा टू एज इट इज़ रहेगा, फोर के बाद हम लोग को टच ही नहीं करना। अब क्या करेंगे, जितनी भी एरे का साइज़ है, अब एरे का साइज़ ये वाला कंसिडर करेंगे तो थ्री का फ्लिप कर देंगे, तो थ्री का फ्लिप कर देंगे, यहाँ पर टू इधर आ जाएगा, वन इधर आ जाएगा एंड थ्री इधर आ जाएगा एंड फोर इधर आ जाएगा, राइट। तो हमारे दो एलिमेंट सॉर्टेड हो गए, फोर सबसे बड़ा है, उससे बड़ा थ्री, एंड सेम प्रोसीजर इस पर भी रिपीट कर देंगे। तो यही अप्रोच को हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं कोड में। तो सबसे पहले हम लोग एक फंक्शन बनाएंगे फ्लिप, तो पब्लिक वॉइड फ्लिप, और यहाँ पर इससे मिलेगा एक एरे और, और बेसिकली लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स की कहाँ तक फ्लिप करना है, तीन तक, दो तक, चार तक, जहाँ तक भी फ्लिप करना होगा वहाँ तक हम लोग करेंगे। तो आई एन टी ज़ीरो लेते हैं क्योंकि जो भी फ्लिप होगा जीरो इंडेक्स से स्टार्ट होगा, और लास्ट इंडेक्स क्या होगा, एन, जो भी हमें मिलेगा फंक्शन में। और हम जब तक आई जे से छोटा हो तब तक हम क्या करेंगे, फ्लिप करेंगे। तो आई वाला डेटा जे पे पहुंचा देंगे, जे वाला आई पे, जैसा कि हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि जहां से भी फ्लिप करना, इधर का डेटा इधर, इधर का डेटा इधर। तो यहाँ पर लिखते हैं I N T temp equal to, तो आई का डेटा भी ले लिए, टेम्प्रोरी में स्टोर कर लिया, फिर आई की जगह पे जे का डेटा रख देते हैं एंड जे की जगह पे आई का डेटा रखने के लिए हम यहाँ लिख देते हैं टेम्प, और फिर आई को आगे बढ़ा देते हैं एंड जे को पीछे बढ़ा देते हैं, राइट। तो बेसिक रिवर्स टेक्निक वाला यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो फ्लिप हो गया। एक काम और करते हैं, जैसे हर बार हम लार्जेस्ट फाइंड कर रहे थे जैसा कि अप्रोच में डिस्कस किया था, तो उसके लिए भी एक फंक्शन बना लेते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं public I N T find largest, और यहाँ पर भी वही एरे आएगा हमारे पास, A R R I N T N, जो बताएगा कितने साइज़ का एरे है हमारे पास। और एक इंडेक्स ले लेते हैं, मान लेते हैं जो पहला एलिमेंट है वही लार्जेस्ट है, और फिर हम दूसरे एलिमेंट से स्टार्ट करेंगे कि अगर वो बड़ा होए तो उसका इंडेक्स रिप्लेस कर लेंगे। तो आई प्लस प्लस, और यहाँ पर चेक कर लेंगे if A R R of I, अगर एलिमेंट बड़ा है हमारे पर्टिकुलर ये इंडेक्स वाले से, A R R of I D X, मतलब हमें कोई, हमारे पास जिस इंडेक्स को हम पॉइंट कर रहे थे उसको लार्जेस्ट समझ रहे थे, उससे भी कोई बड़ा मिल गया तो हम अपना इंडेक्स अपडेट कर लेंगे कि अब ये वाला आई वाला लार्जेस्ट है भाई। और लास्ट में हम क्या कर देंगे, पूरा एरे ट्रेवर्स करने के बाद बता देंगे कि यही ये इंडेक्स वाला लार्जेस्ट है। अब हम अपना पैनकेक वाले सोल्यूशन पे काम करते हैं। तो सबसे पहले हमें लिस्ट बना लेते हैं जो कि हमें रिटर्न करना है। तो यहाँ ले लेते हैं लिस्ट ऑफ इंटीजर, लेट्स इसका नाम रख देते हैं रिजल्ट, और यहाँ लिखते हैं new linked list, linked list.
राइट। और यहाँ पर एरे का साइज ले लेते हैं, let's say n equal to A R R dot length, और यहाँ लूप चला देते हैं for I N T I equal to N, N नहीं I greater than one N I minus minus. तो बेसिकली ये फ्रेंड्स लूप जो होगा ये कितने एलिमेंट को सॉर्ट करना है, तो अगर एन में फोर है, फोर साइज़ का है, तो हमें तीन ही एलिमेंट को सॉर्ट करना है, जैसा कि हम लोग ने डिस्कस किया था। इसीलिए जब से एन फोर होगा तो मैंने चलाया ग्रेटर देन वन, मतलब फोर के लिए चलेगा, थ्री के लिए चलेगा, टू के लिए चलेगा, तो तीन बार चलेगा, राइट। आप चाहो तो यहाँ इक्वल टू भी लगा सकते हो, एक बार एक्स्ट्रा चलेगा, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, राइट, एक इटरेशन ज़्यादा चलेगा, फिर भी एल्गोरिदम पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट ये थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हमारी दिखाती है कि हम थोड़ा ऑप्टिमाइज कोड लिख रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे थे, सबसे लार्जेस्ट को ढूंढ रहे थे, जैसा कि जो एग्जांपल लिया था हम लोग ने थ्री टू फोर एंड वन। तो सबसे पहले लार्जेस्ट का इंडेक्स पता कर रहे थे zero one two three, right. तो ये टू पता कर रहे थे कि कहाँ पर है भाई लार्जेस्ट। तो इसके लिए हम लोग क्या कर लेंगे, let's say I N T I D X index और फाइंड लार्जेस्ट। तो सबसे पहले एरे पास करेंगे। अच्छा, अभी तो हमें हमें कंप्लीट एरे मिला है, लेकिन बाद में जब हम फोर इधर रिजर्व हो जा रहा था, फोर को नहीं इंक्लूड कर रहे थे, तब हमें साइज़ रिड्यूस करना पड़ेगा, राइट। तो इसके लिए हम आई पास कर देंगे कि अब आई अभी क्या होगा, फोर होगा, तो कंप्लीट एरे में लार्जेस्ट ढूंढ रहा है, ढूंढना है। फिर अगर लार्जेस्ट को हम लोग राइट कॉर्नर में शिफ्ट कर देंगे तो उसको एक्सक्लूड कर देंगे, तो इसलिए यहाँ पर आई यूज़ कर रहे हैं। तो लार्जेस्ट मिल गया। अब हम फ्लिप का यूज़ कर लेंगे कि फ्लिप कर दो भाई एरे को कहाँ तक, इंडेक्स तक, ठीक है, कि जीरो से लेके टू तक आप क्या कर दो, फ्लिप कर दो। फ्लिप कर दिया। अच्छा, यही फ्लिप जो है हम रिजल्ट में भी ऐड कर देंगे, क्योंकि रिजल्ट में हमें फ्लिप ही बताना है कि क्या क्या फ्लिप किया आपने। तो मैंने रिजल्ट किया ऐड और यहाँ पर इंडेक्स प्लस वन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर इंडेक्स हम पास कर रहे हैं टू, लेकिन ये फ्लिप का साइज़ कितना है, ये है थ्री, राइट, क्योंकि तीन एलिमेंट है, इसलिए यहाँ इंडेक्स प्लस वन कर रहे हैं। तो I hope ये हमारा क्लियर है। अब क्या करते हैं, हम फिर से एक और फ्लिप करना होगा, क्योंकि जो फोर होगा वो स्टार्टिंग में आ गया होगा, कुछ एरे ऐसा बन गया होगा four four two three and one के वन एज इट इज़ होगा। अब हमें फिर से फ्लिप करना होगा ताकि फोर एंड में चला जाए। तो यहाँ पर मैं फ्लिप यूज़ कर लूँगा और लिखूँगा फ्लिप, एरे पास करूँगा और आई माइनस वन पास करूँगा, क्योंकि हमें यहाँ इंडेक्स देना है। आई होगा फोर, तो इंडेक्स बेसिकली क्या होगा, यहाँ पर ये लास्ट वाला इंडेक्स होगा थ्री, तो आई माइनस वन यहाँ पर मैं पास करूँगा फ्लिप में, और रिजल्ट में मैं ऐड करूँगा आई, क्योंकि इंडेक्स प्लस वन यहाँ पर हमें ऐड करना होगा।
सिमिलरली जैसा इसके लिए किए थे कि इंडेक्स प्लस वन किए थे, यहाँ आई माइनस वन किए तो यहाँ आई ऐड कर रहे हैं। तो I think we are sorted. अब हम रिजल्ट को रिटर्न कर सकते हैं, रिटर्न रिजल्ट। तो रन करके देखते हैं। तो friends sample test cases accept हो रहे हैं, अब इसको सबमिट करते हैं। तो बढ़िया फ्रेंड्स, ये सोल्यूशन हमारा एक्सेप्ट हो रहा है और 99.76 परसेंट भी लोगों को बीट कर रहा है, तो that's good percent. So thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।